कि यहां चौहान साब की बात भी सुन लीजिए हाँ आप कुछ बोल रहे थे चौहान साब बोलिए उनका कहना है लेकिन किसी जाती और धर्म से आप किसी पद को नहीं जोड़ सकते यह सम्विधान के अगेंस्ट है क्या कहेंगे इस पर खुष्भूजी एक इनसान जो है एक इनसान को टच करता है आशिरवाद देने के लिए दूसरा टच करता है गुद्धि करने के लिए और तीसरा टच करता है अब सब्सक्राइब करना अपराध है आप यह बताइए हमको और कहां लिखा हुआ है कि जाती और धर्म से ऊपर नहीं सम्मेधानिक पत्व बैठा हुआ प्लेक्टी आप यह अगर यह चीजिए आप अशिरवाद देने के लिए छूता है गुद्गुद्गुदी करने के लिए आरा बदनियती से चूटा है छूता है लेकिन आपको कानून किसको कानून किसको अपराधी मांताहे जो जो बदनियती से चूथ इस इक होता है लेकिन इंटियों आपके बीजब मैंना वोला बिल्येक्टि कर सकते-फारी 500 Kolleginnen हमारा इंटेंशन क्या है हम वाव क्या है हम किस भाह से हो रहे हैं यूत popularown फूरणब्स पूरा शुद्धलम है और भावं क्वाहिर क्माइद सफया को दम जब पहले तो यह क्या गलत नहीं है आप क्यों करते हैं अपने लिए मतलब बंद कमरे में चेत्र चेड़ा की बात करते हैं आप लोग अपने लिए कमरे में बात करते हैं इंटेंशन पंकत जी से मेरा सवाल रहेगा इंटेंशन से चलता है यहां पर यहां पर इंटेंशन आपसे बड़ा किसके पास है कर दो नीरा जी को भी दो किसी जाती अधर्म से इस पद को नहीं जोड़ते जैसे आप पद करते हैं जाती और धर्म इन सभी चीजों से उपर आ जाते हैं अब इस पर आप क्या कहेंगे तकनीकी खाम्यों के वज़े से पंकर जी से संपक तूट गया है नीरज वापस आपके पास आना चाहूंगी और आपसे सवाल पूछना चाहूंगी कि जब मैं पंकर जी से बात कर रही थी तो पंकर जी ने एक बड़ी एहम बात बोली कि इसका बीजेपी राजनितिक फाइदा उठा सकती है आपको लगता है क्या क्योंकि उन्होंने एक एक जैंपल भी दिया कि जब कॉंग्रेस की तरफ से ये बात बोला गया था कि चाय वाला मोदी और इसी को मुद्दा बनाकर बीजेपी चुनावी मैदान में उत्री और जनता का समर्थन मिला क्या लगता है कि इसी तरह दो हज आज भी ब्रेक होके आ रही है अफ प्रिज भी कर रहा है लेकिन जहां तक मैं सुन सका हूं आपने ये पूछा है कि क्या वो जगदीब धनकर वाले बयान पे जनता का समर्थन की बात आपने शायद पूछी है जी पंकर जी आप कंप्लीट करें आप अपनी बातों को जी तो मैं यह बोर रहा था ना मेरे कहने का मतलव था कि किसी ने कहा कि मैंने ऐसे अनर्गल आरोप लगाये थे कि अजी दोभाल को भी पर भी लगाया सकता है मैंने कुछ नहीं कहा इनके सुद साब की किताब है 2017 मंत्री को जो चिठी लिखी थी एक आफिसर्स ने उसके आधार पर और इंटरव्यू था नुश्रत मिर्जा का वह इंटरनेट पर मौजूद है कोई भी जाकर देख सकता है खेर मैं उस सवाल पर नहीं आता हूं मैं आता हूं मौल विशय पर कि जगदीब धनकड़ वाला जो विशय है मेरा यह कहना है कि जब धनकड़ की मिमिक्री पे बीजेपी राजनीती कर रही है यह तो मैं भी कर रहा हूं कि वो द्यान अपने भटकाने के लिए वो अपने सिंपरी से खिलने की कोशिश कर रही है मेरा यह कहना है कि बहुत बड़ा इश्यू है देड़ सो सांसदो का निलंबन और गौर्ण साहब ने बिलकुल सही कहा कि जिस तरह से कानून पास कराए जा रहे है आज चीफ एलेक् करा लिया तो यह देश के लिए खतरनाक है मैं यह कहना चाहरा हूं लेकिन शरत पवार ने उससे डाइवर्ट किया उन्होंने कहा कि जपी सी कोई जरूत नहीं है यह उसके बाद जब यह आज वाला मुद्द आया तो जैराम रमेश हमीरी को लेकर बैठ गये तो मेरा यह कह कॉंग्रिस के दुश्मन कॉंग्रिस के घर के अंदर हैं यह बात समझना पड़ेगा राहूल गार और दूसरी बाकी जो कॉंग्रिस को चलाने वाले जो लोग हैं उनको कि बार बार आप ही के लोग डिरेल कर देते हैं मुद्दो को यह कोई देश नहीं कर रहा है जो विप कर दो